Hi guys, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे ही होंगे। तो आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी bioitque की एक फेशियल किट का रिव्यू, जिसमें मैंने अपनी मर्ज़ी से परचेज़ किए हैं ये सारी चीज़ें। ये है टेन रिमूवल, यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पे पैक भी है, मेरे पास क्रीम भी है जो आपकी वाइटनिंग ट्रीटमेंट भी करेगी। इसका रिव्यू मैं आपके साथ बाद में शेयर करूँगी, जब तक मैं इसको थोड़े दिन use कर लेती हूँ। नेक्स्ट यहाँ पर टोनर है, वॉलनट स्क्रब है। यहाँ पर देखिए इसका जो ट्रीटमेंट वाली जो क्रीम है, इसका जो टेक्सचर है बहुत अच्छे से एकदम स्किन में ऑब्जर्व हो जाता है। अब नेक्स्ट यहाँ पर मैं आपको दिखा रही हूँ टोनर। ये जो टोनर है ये बहुत ही अच्छा है क्योंकि इसकी जो स्मेल है वो बहुत ज़्यादा नहीं है और एकदम से आपकी स्किन में ऑब्जर्व हो जाता है। और नेक्स्ट यहाँ पर मैं आपको दिखाऊंगी वॉलनट, ये स्क्रब है bioitque का। ये आपकी स्किन को हाइड्रेट करता है, पूरी तरीके से प्यूरीफाई कर देता है, हाइड्रेट करता है, शायद, शायद मैंने सही बोला। <laughs> नेक्स्ट यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका जो टेक्सचर है बहुत ज़्यादा, इसमें जो पार्टिकल्स हैं बहुत ज़्यादा नहीं है, थोड़ा क्रीमी टेक्सचर है और आपकी स्किन को स्मूथ करेगा। आगे मैं आपको इसको use करके भी दिखाऊंगी किस तरीके से आप इसको use कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर फेस वॉश है मेरे पास और यहाँ पर आपको मैं दिखा देती हूँ। नेक्स्ट जो क्रीम है, ये दोनों देखिए फेस वॉश और टोनर सेम मैंने मंगाए हैं, हनी से रिलेटेड ये है, मैं आगे use करके दिखाऊंगी आपको। ये है क्रीम जो मसाज क्रीम है, बहुत अच्छा इसका टेक्सचर है, बहुत ही अच्छा, एकदम स्किन में ऑब्जर्व हो जाती है और स्मूथ कर देती है आपकी स्किन को। ये सॉरी, ये मसाज क्रीम नहीं है, एक्चुअली मैं वॉइस ओवर कर रही हूँ ना, मेरे को ध्यान ही नहीं रहा। ये मसाज क्रीम नहीं है, नाइट क्रीम है और एकदम आपकी स्किन में ऑब्जर्व हो जाएगी। मसाज क्रीम भी इसकी सेम इसी तरीके से है और आपकी स्किन को स्मूथ कर देती है, एकदम लाइट कर देती है और स्किन एकदम आपकी एकदम ग्लो करने लग जाती है। तो मैं चलिए अब ये सारी चीज़ें आपको use करके भी दिखा रही हूँ। हाथ पर इसलिए use करके दिखा रही हूँ क्योंकि एक बार आप पास से देख सकते हैं और आप देखेंगे, देखिए कितनी जल्दी स्किन में ऑब्जर्व हो जाती है और स्किन देखिए कितनी शाइन कर रही है, एकदम स्किन शाइन करने लग जाती है। तो चलिए मैं आज अब, अब आपको आगे दिखा देती हूँ। ये सारी चीज़ें हैं, आप चाहें तो इसको purplle डॉट कॉम से मंगा सकते हैं। मैंने ये सारी चीज़ें वहीं से परचेज़ की हैं। तो चलिए शुरू कर लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पर मैं अपने फेस को वॉश करने वाली हूँ। ये है face wash, honey, honey face wash है ये। सबसे पहले आप इसको अपने फेस पर लगा लीजिए और वॉश कर लीजिए, आपका फेस बिल्कुल एकदम क्लियर हो जाता है। जैसे क्लिनज़र काम करता है वैसे ही ये फेस वॉश भी काम करता है, आपके स्किन को एकदम क्लिनज कर देता है।
एकदम साफ़ कर देता है। तो ये मैं वॉश कर लेती हूँ। नेक्स्ट यहाँ पर मैं आपको दिखा रही हूँ वॉलनट का स्क्रब, जो मैं फटाफट से आपको use करके दिखा रही हूँ। प्यूरीफाइंग करता है आपकी स्किन को। और अब आप फटाफट से मैं आपको फेस पर मसाज करके दिखाऊंगी। नॉर्मल है, आपको टू से थ्री मिनट मसाज करना है तो कर लीजिए, नहीं तो आप इससे फाइव मिनट तक मसाज कर लीजिए। आपको आपकी स्किन पर इसी तरीके से मसाज करनी है। अगर बहुत ज़्यादा आपकी स्किन पर दाने हैं, बहुत ज़्यादा दाने हैं, तो हल्के हाथ से आपको मसाज करना चाहिए। आपके वाइट हेड्स हैं, क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा बार बार नोज़ पर ब्लैक हेड्स हो जाते हैं, तो मुझे तो उसके लिए ज़रूर ही स्क्रबिंग use करनी पड़ती है। अब वॉश कर लिया है फेस मैंने, आप देख सकते हैं एकदम क्लियर दिखता है। नेक्स्ट आप यहाँ देख रहे हैं मैं मसाज क्रीम use कर रही हूँ। बहुत ज़्यादा वीडियो लंबी ना हो इसलिए मैंने जल्दी जल्दी वीडियो को आगे बढ़ा दिया है और थोड़ा सा फास्ट कर दिया है। इसकी खुशबू बहुत अच्छी लगी थी मुझे और बहुत ज़्यादा नहीं ले रही हूँ यहाँ पर, आप देख सकते हो। और इससे हम थोड़ी देर मसाज करेंगे, आप टेन मिनट फाइव मिनट मसाज कर सकते हैं। और आप मोस्टली आपको जब भी फेशियल करना है, कुछ करना है, तो आपको हमेशा इवनिंग में या नाइट में ही कराना चाहिए, क्योंकि उसके बाद हमें घर से बाहर निकलने का कोई भी काम नहीं होता है। इस तरीके से मसाज कीजिए, सर्कुलर मोशन में मसाज कीजिए। अप अपवर्ड्स ही मसाज करना है आपको, डाउन में नहीं करना चाहिए मसाज, नहीं तो स्किन आपकी लूज़ हो जाती है। तो आप इस तरीके से हल्के हाथ से, बिल्कुल हल्के हाथ से आपको मसाज करनी है। आप हार्ड एकदम हाथ से मसाज नहीं करेंगे, नहीं तो आपके फेस की जो स्किन है वो ख़राब हो जाती है। खुद से अगर आपको आपके फेस पर मसाज करनी है तो बिल्कुल इसी तरीके से आपको मसाज करनी चाहिए, रिलैक्स होके मसाज करना है। मैंने थोड़ी सी वीडियो यहाँ पर फास्ट की हुई है, इस वजह से इस तरीके से दिख रही है आपको। बस इस तरीके से आप इससे मसाज कर लेंगे। बहुत सारे फ़ायदे मिलते हैं आपको स्किन की मसाज करने के बाद। अब मैं यहाँ पर वॉश कर चुकी हूँ फेस को और फेस एकदम हो गया है क्लीन, एकदम क्लियर। नेक्स्ट यहाँ पर मैं आप टोनर use कर रही हूँ। स्क्रबिंग के बाद मैंने क्रीम use किया है, अब यहाँ पर मैं टोनर use कर रही हूँ। टोनर आपके पोर्स को बंद कर देता है, आपके ऊपर जो पोर्स होते हैं उनको मिनिमाइज़ कर देता है और आपकी स्किन पर बहुत ज़्यादा पिंपल या किसी भी तरीके की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा होती है तो वो उसको धीरे धीरे ठीक कर देता है। तो इस तरीके से टैप करते हुए आपको अपने फेस पर टोनर अप्लाई करना चाहिए। एक मेरी वीडियो मैंने बनाई थी, वो मैंने बनाई थी थप्पड़ मसाज पर। तो इस तरीके से मसाज करने से आपका स्किन का ब्लड सर्कुलेशन बहुत अच्छा हो जाता है। यहाँ पर नेक्स्ट मैं use कर रही हूँ टेन को क्लियर करने के लिए फेस पैक, क्योंकि गर्मी में बहुत ज़्यादा टैनिंग हो जाती है फेस पर, हम बाहर जाते हैं तो। तो बस यही फेस फेस पैक इसका मुझे पसंद आया। वैसे तो फेस पैक बहुत ज़्यादा और भी हैं जो अच्छे हैं। अब मैं इसको 10 मिनट तक रखूँगी और फेस को वॉश करूँगी। यहाँ पर फेस पैक बिल्कुल अच्छे से सूख गया है तो मैं इसको वॉश कर लेती हूँ।
ये है मेरा फाइनल लुक और आप देख सकते हैं फेस एकदम क्लियर दिख रहा है। कैसा लगा ये वीडियो? वीडियो अगर पसंद आया है वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। जुड़े रहिए KALPNA all in 1 के साथ। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।